मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। जैसा कि मैंने आपको मुझे बताने में काफ़ी हर्ष हो रहा कि पिछले की बार की तरह हम लोगों ने इस बार भी जो सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता का एग्ज़ाम है उसको कंडक्ट करवाने को लेकर के मैं सूचना देने आपको आया हूँ। इसके कुछ महीने पहले यानी पिछले वर्ष हमने एग्ज़ाम जो करवाया था, काफ़ी अच्छे तरीके से एग्ज़ाम जो है कि कंडक्ट कराया हम लोगों ने और काफ़ी अच्छा फीडबैक बच्चों का हमें मिला और इस तरीके से हमने पूरे इस एग्ज़ाम को लेकर के अच्छे से पेपर को डिस्ट्रीब्यूट करवाया और नकल विहीन परीक्षा को पूरे अच्छे ढंग से हमने पेपर को पूरी तरीके से कराया। इस बार भी हम जैसा कि पिछले साल हम लोगों ने सितंबर में जो एग्ज़ाम आयोजित कराया था, उसको अलग-अलग डेट मैंने आपको दिया था। ये विद इन वन वीक्स में मैंने आपको बताया था कि कब आपका एग्ज़ाम होना है, कब आपका फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होगा, कहाँ से आपको फॉर्म मिलने वाला है। ये सब सारी जानकारी मैंने आपको पहले बार भी वीडियो के माध्यम से ही दिया था। और इसके अलावा आप लोग जानते हैं कि मैं ये एग्ज़ाम हम लोग दो दो बार करवा चुके हैं, ये हमारा तीसरा संस्करण है और दोनों बार का जो हमारा एग्ज़ाम रहा उसमें हम लोगों को अच्छा फीडबैक मिला। इस बार हमने जैसे दो बार एग्ज़ाम करवाया, हमारे लिए भी पहली बार एग्ज़ाम था, तो हम लोगों ने एग्ज़ाम को पहले बार भी बेहतर तरीके से कराया, दूसरी बार भी बेहतर तरीके से एग्ज़ाम को कराया, सही क्वेश्चंस को रखा जो क्वेश्चंस एग्ज़ाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि हमारा जो ये मोटिव है एग्ज़ाम कराने का, ये मोटिव ये है कि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ पाएँ और जो भी आप जैसे प्रवेश परीक्षा को ज़्यादातर हम लोग टारगेट करते हैं, साथ ही साथ वन डे एग्ज़ाम को भी टारगेट करते हैं। जैसे हम लोग भी कुछ खुद भी एग्ज़ाम देते हैं, मैंने अपने पिछले वीडियो में इसको लेकर के डिस्क्रिप्शन दिया था और बताया था कि हम लोग भी एग्ज़ाम देते हैं, हम लोग भी पढ़ाई करते रहते हैं, तो हम लोग को ये पता रहता है कि कहाँ से किस कॉर्नर से किस जगह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे हम लोग तैयारी वगैरह कराते हैं बच्चों की सी एच एस नवोदय वगैरह के लिए, तो उसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है क्लास सिक्स के स्टैंडर्ड पे, क्लास नाइन्थ के लिए, क्लास अलेवंथ के लिए, और उसके बाद आपका बी एच यू वगैरह में प्रवेश परीक्षा के लिए जो भी क्वेश्चंस आपके यू जी पी जी में पूछे जाते हैं, उस तरीके के एग्ज़ाम के लिए किस स्तर का क्वेश्चंस होता है, हम लोगों ने भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस फेस किया है, काफ़ी सारे एग्ज़ाम भी फेस किया है। तो उसी को आधार बना के हम लोगों ने माना है कि हर साल हम इस तरीके की एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करेंगे। पिछली बार तो हम लोगों ने एक साल में दो बार आयोजित कराया था, लेकिन इस बार हमने सोचा कि एक ही बार एग्ज़ाम को कराते हैं और अच्छे ढंग से कराते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसमें जोड़ने की हम कोशिश करेंगे। इसलिए इसमें हमने कुछ सुधार भी कराया है। जैसे पिछली बार हमने जो एग्ज़ाम करवाया था उसमें हम लोगों ने सिक्स टू एट रखा था, लेकिन बच्चों की मांग है कि सर और पेरेंट्स की भी मांग है कि बच्चे जो सिक्स से ही प्रवेश परीक्षा वगैरह देने के लिए एबल हो, इसलिए हमने इस बार जो एग्ज़ाम का शेड्यूल थोड़ा चेंज किया है। इसमें हमने एज का भी रिस्ट्रिक्शन रखा हुआ है, मिनिमम मैक्सिमम आपकी अट्ठारह वर्ष एज होनी चाहिए, अट्ठारह साल के आप होने चाहिए। और उसके साथ साथ ही जो मिनिमम एज है उसमें एज को लेकर के तो रिस्ट्रिक्शन है ही, साथ ही क्लास फोर्थ से ऑनवर्ड जो class fourth, five, six, seven, eight onward class twelfth और ट्वेल्थ प्लस के बच्चों को भी इस एग्ज़ाम में हम सम्मिलित करेंगे। हमारा ये मानना है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को हम इस एग्ज़ाम में इन्वॉल्व कर पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ करके हमारे द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं से लाभ प्राप्त कर सके। तो जो भी कुछ हमारा डिस्क्रिप्शन है यहाँ पे आपको पीछे वीडियो में दिख भी रहा होगा। जैसे हमने पिछले साल जो एग्ज़ाम वगैरह करवाया था उसका वीडियोस आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से हमने एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया, किस तरीके से हमने प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन की, सारा कुछ आपको दिख रहा होगा। और आप लोगों ने भी काफ़ी हमारे जो व्यूअर्स हैं वो देख भी रहे होंगे तो जानते होंगे कि हमने किस तरीके से एग्ज़ाम वगैरह कराया है। तो आप जो कुछ मुख्य बातें हैं मैं उन्हीं को यहाँ पे आपसे डिस्कस करने आया हूँ। ये हमारा इस एग्ज़ाम को लेकर के पहला वीडियो रहेगा, लेकिन बीच-बीच में जो भी अपडेट्स आती रहेंगी हम आपको इसी चैनल पे देते रहेंगे। चैनल आपका बायो, बायो प्रोजेक्टर है और साथ ही साथ Nikhil monitor है, आप दोनों पे विजिट करके उसका डिस्क्रिप्शन मैं आपको दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। जैसे मैंने कुछ इसमें लिया था, जैसे डेट वगैरह, जैसे एग्ज़ाम पिछली बार जो हुआ था तो हमने जो मंथ था वो वही सिलेक्ट किया है। पिछली बार कुछ था एग्ज़ाम के डेट्स को लेकर के तो हमको डेट्स को आगे पीछे करना पड़ा था, लेकिन इस बार हमने काफ़ी मेहनत से सारी कुछ चीज़ें अरेंज करके हमने कोशिश किया है कि एग्ज़ाम अपने तय समय पर ही हो। फिर भी अगर कुछ अनफॉर्चुनेटली कुछ अगर ऐसा होता है, डेट आगे या पीछे एक दो दिन अगर ऐसा होता है कुछ, तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा। आपको इसमें कोई भी इनकन्वीनियंस नहीं होगी, मैं इसमें आपकी पूरी सहायता करूंगा। तो हमने जो इस बार डिसाइड किया है डेट, ये डिसाइड किया है आठ सितंबर के लिए। जो हमारा एग्ज़ाम होगा वो आठ सितंबर को होगा। खैर मैंने एग्ज़ाम पहले बता दिया, पहले तो मुझे ये बताना चाहिए कि फॉर्म कब से मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, ओवरऑल मैं सब आपको बताऊंगा। तो फॉर्म जो प्राप्त करने का स्थान है पहले जैसे था, ये आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में आपको मिल जाएगा। आप डाउनलोड करके भी इसे भर करके कैलिबर कोचिंग पे आप जमा कर सकते हैं। इसके अलावा ऑफलाइन भी आप हमसे फॉर्म लेकर के इसे जमा कर पाएंगे। फॉर्म जो आपका कल से मिलना शुरू हो जाएगा, आप आ, हमारी कोचिंग से या फिर ऑनलाइन भी इस फॉर्म को टेलीग्राम के माध्यम से या जो भी हमारे पास लिंक होगी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आप आसानी या मैं अपने जो वीडियो बना रहा हूँ उस वीडियो के वीडियो में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। मतलब मेरा ये मानना है कि आप इजीली सारी चीज़ें कर पाएंगे। आप चाहे ऑफलाइन भरना चाहते हैं चाहे ऑनलाइन। ऑफलाइन भरने का ये सेंस है कि आपको हार्ड कॉपी ले करके उसे फिल करके आपको ला करके जमा करना होगा। जब फॉर्म प्राप्त करने का स्थान भी कैलिबर कोचिंग क्लासेस ही है और आपको जमा भी वहीं करना होगा। तो मैंने कहा कि फॉर्म आपको कल से मिलना शुरू हो जाएगा। इसका ये मतलब है कि हमने ये तैयारी पिछले सप्ताह से ही करना शुरू कर दिया था। जो भी कुछ हमारा उसमें सुधार था उसको हम ऑलरेडी कर चुके हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि इस बार हम क्लास फोर्थ से ऑनवर्ड टेन प्लस तक करेंगे, लेकिन बस ये है कि एज का रिस्ट्रिक्शन है, इसमें हमने अट्ठारह वर्ष से ऊपर के बच्चों को इसमें हम सम्मिलित नहीं करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि ज़्यादातर उन बच्चों को सम्मिलित किया जाए जो।
इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा पाएँ, या जो प्रवेश परीक्षा देने वाले हैं या जो वनडे एग्ज़ाम वगैरह देने वाले हैं या वनडे एग्ज़ाम दे चुके हैं, अगले एग्ज़ाम की तैयारी वगैरह कर रहे हैं, तो उसमें इस बच्चे को लाभ हो। इसमें मैंने सब्जेक्ट में बताया कि इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, जीके, जीएस, जो भी सब्जेक्ट्स आप अपनी क्लास में पढ़ते हैं, कहीं बाहर से क्वेश्चन आपको मिलेगा नहीं, आपकी बुक्स से क्वेश्चंस मिलेंगे या आपने जो पढ़ा है, जैसे फोर टू फाइव का जो पेपर है वो अलग रहेगा, इसी तरीके से सिक्स टू एट का जो पेपर है वो अलग रहेगा। अलग in the sense six to eight का जो पेपर है वो एक रहेगा। जैसे मान लीजिए आप सिक्स सेवन एट में पढ़ते हैं तो आपके लिए एक ही पेपर रहेगा, फाइव सिक्स में आप पढ़ते हैं तो आपके लिए एक पेपर है। इसी तरीके से नाइन्थ और टेंथ में तो आपको एक ही पेपर रहेगा और इसके अलावा अलेवन ट्वेल्थ में भी एक पेपर आपको मिलेगा और इसके अलावा ट्वेल्थ प्लस हैं आप तो भी आपको पेपर एक ही मिलेगा। मेरा कहना यह है कि जैसे आप फाइव सिक्स फोर फाइव पढ़ के सिक्स के लिए आप एलिजिबल होते हैं किसी भी प्रवेश परीक्षा के लिए, उसके बाद सिक्स सेवन एट पढ़ करके आप एलिजिबल होते हैं क्लास नाइन्थ में प्रवेश परीक्षा वगैरह के लिए। इस तरीके से आप नाइन टेंथ पढ़ के अलेवंथ के लिए एलिजिबल होते हैं और अलेवंथ और ट्वेल्थ पढ़ के आप किसी यूजी पी यूजी परीक्षा के लिए यूनिवर्सिटी में या अलग-अलग बोर्डों द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए आप एलिजिबल होते हैं। हमारा मेन फोकस यही है कि जो बच्चे जो रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं उनको ये लाभ मिले। तो जो डेट वगैरह थी, सबसे पहले मैंने बता दिया कि फॉर्म आपको कल से ही मिलना शुरू हो जाएगा। एग्ज़ाम आपका आठ सितंबर को होना है। जो आपकी लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो तीन तारीख है, यानी तीन आपका सितंबर है, यानी तीन सितंबर के बाद आपका फॉर्म किसी भी तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तीन तारीख आपकी लास्ट डेट है, यानी फॉर्म आपको कल से मिलना शुरू हो जाएगा। आपको कुल मिला के जो भी 25 से 26 दिन आपको मिल रहे हैं उसमें आप फॉर्म को पूरे प्रॉपर तरीके से भर करके आप कैलिबर कोचिंग से पे जमा कर सकते हैं। और मैंने जैसा कि बताया कि आप ऑनलाइन भी फॉर्म को प्राप्त कर सकते हैं। और इसके अलावा जो कुछ बातें रह गई हैं यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दिखा दे रहा हूँ, आप इजीली उनको देख पाएंगे और पढ़ भी पाएंगे, तो ज़्यादा कुछ कन्फ्यूजन आपको होने वाली नहीं है। उसके साथ ही मैंने कुछ नंबर भी दिया है फैकल्टीज़ के, फैकल्टीज़ के, के नंबर लेकर के आप कांटेक्ट करके जो भी आपकी क्वेरी है एग्ज़ाम्स को लेकर के, प्रश्न पत्र को लेकर के, एलिजिबिलिटी को लेकर के, एज क्राइटेरिया को लेकर के, जो भी आपका कन्फ्यूज़न है, नंबर यहाँ पे दिख रहा है, आप इजीली कॉल करके आपका जो भी क्वेरी है आप मुझसे करके या मेरी जो भी फैकल्टीज है उनसे आप अपना सोल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी के साथ ये मेरी शॉर्ट वीडियो थी, पहला वीडियो था एग्ज़ाम को लेकर के मुझे आपको जानकारी देना था। जो कुछ मुख्य जानकारियाँ थी मैंने आपको यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से भी बताया और इसके अलावा उसे आपको पढ़ करके भी बताया। तो ये सारी जानकारियाँ मैं दिया। इसके बाद जो भी कुछ आउटपुट्स हमें मिलेंगे या जो भी उसमें कुछ सुधार करना होगा या जो कुछ भी नई जानकारी जोड़ना होगा, मैं इसी तरीके से वीडियो पे आ करके आपको बताता रहूँगा। तब तक आप मुझे इजाज़त दें। धन्यवाद।